हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप सब उम्मेड है सब अच्छे से होगे आप सब को बगवान बहुत खुश रखे हम सब जानते हैं हम कोई भी AC लेले उसके उपर हमें एक स्टार रेटिंग का लेबल जरूर मिलता है उस लेबल के उपर उस AC की कुछ डिटेल्स लिखी होती है मेरे पास कुछ कमेंट्स आए जिससे मुझे ऐसा फिल हुआ कि उन लोगों को इस स्टार रेटिंग लेबल के उपर लिखी हुई वेल्यूस को लेकर काफी कन्फियूजन है तो सोचा एक वीडियो बनाकर उन लोगों को भी रिप्लाई मिल जाएगा और बाकी भी जिनको नहीं पता इस बारे में उनको भी नॉलिज मिल जाएगी तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में हम बहुत दिटेल से बात करेंगे स्टार रेटिंग लेबल के बारे में तो आप सब जानते हैं कोई भी AC हो उसके उपर 3 स्टार, 4 स्टार, 5 स्टार इस तरह से एक लेबल लगा होता है उस लेबल के उपर आपको रेड कलर में स्टार होते हैं तो रेड कलर में जितने स्टार होते हैं उतने स्टार का वो AC माना जाता है तो माल लो आपके स्क्रीन के उपर एक ये स्टार रेटिंग लेबल मैं दिखा रहा हूँ ये सेम star rating label मेरे screen के उपर भी है ताकि मैं आपको ठीक से बता सकूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 5 star का ये कोई AC है जिसका ये star rating label है अब इस AC को ये 5 star क्यों मिले हैं? यहाँ पर सबसे ज़्यादा confusion रहती है तो आप देखेंगे किसी भी star rating label के उपर एक हरी पटी होती है उस हरी पटी में उस AC का energy efficiency mentioned होता है जिसको ICR value भी बोल देते हैं ICR value का मतलब होता है Indian seasonal energy efficiency ratio तो ICR value जितना होता है उसके हिसाब से stars allocate किये जाते हैं उस model को या उस AC को ICR value कम रहेगा तो कम star जादा रहेगा तो जादा star ये आपके screen के उपर एक chart है एक slab होता है basically उस slab में जब ICR value आती है उसके हिसाब से उसको star दे दिये जाते हैं तो ऐसे में यहाँ पर उस ICR value के नीचे उसकी validity date भी लिखी जाती है यानि कि अगर आपने कोई 5 star AC लिया है वो AC 5 star rating में कब जब जब बना रहेगा उसकी validity date लिखी जाती है यानि कि label period लिखा रहता है और वहाँ पर end date भी लिखी रहती है तो ये जो star rating label है ये पुराने किसी model का है हमारे पास आप इसमें देख सकते हैं कि 30 June 2022 date mentioned है तो इसके हिसाब से ये कह रहा है कि 30 June 2022 तक इस AC की ICR value 4.73 है इस ICR value के हिसाब से ये AC 5 star rating का माना जाएगा 30 June 2022 तक उसके बाद लिखा होता है appliance type यानि कि जो AC है हमारा वो window AC है, portable AC है, split AC है कौन सा AC है, उसका type लिखा रहता है और अगर RAC लिखा है RAC का मतलब होता है residential air conditioner उसके बाद slash देके window या split लिखा हो सकता है और brand का नाम वहाँ पर mention होगा कि वो किस brand का AC है अब ये आप देख रहे हैं, ये LG brand का यहाँ पर mention है, तो यानि कि LG brand का किसी AC के उपर लगा हुआ star rating label है, जिसका picture हमारे पास है, अब उसके बाद उस AC का model और year लिखा हुआ है यानि कि वो जो AC है उसका model number क्या है technical model number क्या है और वो AC का year कौन सा है यानि कि model year कौन सा है तो वो सारी चीजे भी mention होती है अब मालो जैसे ये है जो model यहाँ पर लिखा है यह model 2021 में LG ने launch किया होगा यह 21 का यह model है तो यहाँ पर यह हमें दर्शार आए अब आती है main confusion वाली तीन term cooling capacity bracket में 100% लिखा हुआ है और आगे लिखा है 5000 watt अब watt जो लिखा है यहीं पर सारी confusion हो जाती है बहुत सारे लोगों को यह लगता है कि 5000 watt का मतलब है कि यह AC 5000 watt का load लेगा जब अपने full load के उपर चलेगा और उसके लिए उनको यह लगता है कि हमें अब अपने electricity meter का जो load है वो up to 5 kb बढ़वाना पड़ सकता है ठीक है तो दोस्तों यहां पर मैं आपको एक बात clear करके चलूं कि यहां पर cooling capacity जो है वो दो भागों में लिखी जाती है एक है 100% और एक है 50% 50% में आप देखोगे 2500 watt लिखा है और 100% में 5000 watt लिखा है तो यह तो बटविस है कि 100% और 50% में आदे आदे का फरक होगा लेकिन दोस्तों यहां पर समझने वाली बात यह है कि यह जो wattage लिखी है यह AC का load कते ही नहीं होती आपको यह बहुत सारे ऐसे लोग है जिनको ऐसा लगता है तो अगर आपको ऐसा लगता है तो अपने दिमाग से प्लीज यह बात निकाल दीजिए क्योंकि यह जो wattage लिखी है यह AC की load यह विजली खपत को नहीं दर्शा रही है यह दर्शाती है AC कितनी क्षमता से cooling कर सकता है यानि कि वो AC कितने ton का है उस ton को watt में convert करके यहां पर लिखा जाता है अब ton को watt में कैसे convert किया जाता है उसके लिए आप मेरा यह video देख सकते है इसमें मैंने बहुत detail से बताया हुआ है कि 1 ton को हम kilowatt में या watt में कैसे बदल सकते हैं ठीक है वैसे आपको बताऊं तो 1 ton बराबर होता है 3517 watt kilowatt में मानोगे तो 3.5 kilowatt का 1 ton होता है तो यहाँ पर tonnage भी लिखी जा सकती है लेकिन tonnage ना लिखकर यहाँ पर wattage में cooling capacity लिखी जाती है और जैसा कि इसके नाम से ही पता लग रहा है cooling capacity यानि कि थंडा करने की शमता तो यह इसको आप मतलब electricity consumption या load से जोड़ कर बिल्कूल भी मत देखें यासे बहुत सारे कमेंट आते हैं इसलिए वीडियो बना रहू है तो hope so यह बात आपको clear हो गई होगी अब यहाँ पर लिखा हुआ electricity consumption अब यह जो electricity consumption यहाँ पर लिखा हुआ है उसके आगे लिखा रहता है अब मालो जैसे यह एक लेबल है इस पर लिखा है 818.81 units per year तो यहाँ पर हमें यह समझ आ रहा है कि यहाँ पर units की बात हो रही है और per year का मतलब सालाना कि यह AC एक साल में इतने units consume करेगा सबसे पहली तो बात यह है कि कई लोगों को यह भी लगता है कि यह जो units लिखे हुए है यह units नहीं है यह AC का load है तो आपको clear करना चाहूंगा कि यह load नहीं है AC का यह units है जो वो consume करेगा तीक है और यहाँ पर लिखा भी हुआ है बहुत साफ साफ units per year अब यहाँ पर भी बहुत confusion है कि यहाँ पर जो एक साल के units लिख देती है इस label के उपर company तो वो उससे तो कहीं ज़्यादा unit खा जाता है हमारा AC क्योंकि यह तो एक साल में लिखे हुए 800 unit माल लो और हमारा AC तो माल लो एक महीने में खा जाएगा इतने unit 200 unit भी खा जाएगा जादा भी खा जाएगा तो basically जो BEE department है उन्होंने एक parameter set किया हुआ है AC को test करने का उन test conditions में किसी भी AC को test किया जाता है 1600 घंते चला कर अलग-अलग ताप मान के उपर उस AC की testing की जाती है जो भी standards Bureau of Energy Efficiency ने तै किये हुए है किसी AC को test करने के लिए उस testing के दोरान वो AC कितनी बिजली की खपत करता है उस खपत को यहां पर लिख दिया जाता है ये खपत बिल्कुल भी ये नहीं दर्शाती कि ये AC आपके घर में भी इतनी ही बिजली खाएगा ये खपत ये नहीं दर्शाती कि ये AC को आप साल भर चलाएंगे तो सिरफ इतनी ही बिजली खाएगा ये सिरफ एक पैमाना है ICR value को निकालने का या ICR value को नापने का जिसके according उस AC को stars allocate होते हैं ठीक है आपका AC यकीनन इससे कहीं ज़ादा बिजली खाता होगा या फिर इससे कम भी खा सकता है अगर आपके room के conditions कुछ ऐसे है तो हो सकता है इससे भी कम भी खाएगे आपका AC या आप इतना चलाएं ही ना AC तो फिर वो कम ही खाएगा तो ऐसे में ये चीज बहुत confusion में रहती है लोगों के तो सबसे पहली बात energy consumption जो यहाँ पर लिखी है वो watt में नहीं होती है वो units होते है अच्छा ये भी चीज एक आपको बता दूँ अगर आप कोई पुराना AC देखेंगे तो पुराने AC जो होते थे उनके अंदर जो power consumption या electricity consumption लिखा रहता था लेबल के उपर उसमें watt लिखा होता था ठीक है लेकिन अब जो कई सालों से ये लेबल आ रहे है इनके उपर वो load नहीं लिखते है अब वो units लिखते हैं सीदे उसके बाद compressor type लिखा रहता है compressor type का मतलब ये है कि क्या वो AC fixed speed पर चलने वाला है क्या वो AC inverter AC है ये चीज यहाँ पर पता लग जाती है हमें यहाँ पर जैसे ये एक variable speeds वाला AC है variable speeds का मतलब हो गया कि इसमें जो compressor लगा हुआ है वो अलग-लग speeds के उपर काम कर सकता है तो जिसका मतलब है कि ये एक inverter AC है अगर यहाँ पर single speed लिखा हो तो आप समझ जाएए कि ये AC fixed speed वाला AC है या फिर non inverter AC है तो यहाँ की label देखके ही हम उस AC के बारे में सब कुछ जान सकते हैं उसके बाद last में लिखा होता है heat pump अब ये heat pump क्या होता है heat pump दोस्तों वो होता है इसमें जादतर आपको no लिखा मिलेगा क्योंकि हमारे इंडिया में जादतर जो AC sale होते हैं या बिखते हैं या लोग खरीदते हैं वो cooling only AC होते हैं यानि कि सिरफ ठंड़क देने वाले AC ही हम जादतर खरीदते हैं जो AC 2-in-1 होते हैं जिनको hot and cold AC कहा जाता है all weather AC कहा जाता है all season AC कहा जाता है यहाँ पर no की जगा yes लिखा होता है यानि कि जो AC हमें cooling के साथ heating भी दे सके सर्दियों में उसमें yes लिखा होता है तो ये सारी चीजें AC के बारे में सब कुछ बया कर देती हैं तो इस star rating label को हमें ध्यान से देखना चाहिए और इसके बारे में हमें अच्छे से पता होना चाहिए ताकि सामने वाला बंदा हमें बेवकूफ ना बनाए या फिर कोई चलाकी ना खेले हमसे तो उमीद है आपको ये सारी बाते समझ आ गई होंगी मेरे पास बहुत सारे comments आते हैं उन्ही comments में कोई ना कोई मैं ऐसा topic चुनने की कोशिश करता हूँ जिससे आपको ज़ादा से ज़ादा knowledge दे सकूँ किसी चीज के बारे में तो ये एक मुझे ऐसा comment लगा कि जिसके बारे में मुझे वीडियो बनानी चाहिए आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे comments में जरूर बताईएगा अगर यहां तक वीडियो आपने देख लिया है तो उम्मीद करता हूँ कि अच्छा जरूर लगा होगा तो एक like जरूर करते जाईएगा मैं मिलूँगा आपको किसी नई वीडियो में किसी नई topic के साथ तब तक के लिए God bless you दोस्तों